नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग Scalping Technique के बारे में बात करने वाले हैं और Scalping Technique या फिर Scalping का जो डेफिनेशन है वो ये कहता है कि यहाँ पे एक ट्रेडर बड़े क्वांटिटी के साथ ट्रेड करता है और स्मॉल पॉइंट्स को चेज करता है। यानी कि आप क्वांटिटी बड़ा करेंगे, ज्यादा क्वांटिटी में ट्रेड करेंगे, बट आप जो पॉइंट्स you know chase करेंगे या फिर जो पॉइंट्स आप प्रॉफिट के हिसाब से बुक करेंगे वो स्मॉलर पॉइंट्स होगा, राइट। ये बेसिक कंसेप्ट है जो कि सही है, बट यहाँ पे कैच है या फिर ग्लिच है, या फिर मैं कहूं कि यहाँ पे जो बिगिनर्स है उनके लिए क्या सीखना जरूरी है। अगर आप Scalping करने आ रहे हैं और स्मॉल पॉइंट को चेस करें और क्वांटिटी को बड़ा कर रहे हैं तो सबसे पहले यहाँ पे आपका रिस्क काफी ज्यादा है। गलत जगह, गलत टाइम, गलत एग्जीक्यूशन, मतलब आपका यहाँ पे लॉस होना गारंटी है ना। सबसे पहले ये जो Scalping के बारे में बात करने वाला हूं तो आज यहाँ पे कोई ज्यादा स्पेशल टेक्निक मैं दिखाने वाला नहीं हूं। आज इस वीडियो पे मैं बात करने वाला हूं ऐसे चार इंपॉर्टेंट पिलर्स ऑफ Scalping जिसके बुनियाद के बेस पे Scalping का जो पूरा प्लेटफॉर्म है वो बसा हुआ है। जी हाँ, अगर आप एक Scalper है या फिर Scalping करना चाहते हैं तो ये चार जो चीज है उसको आपको ध्यान में हमेशा रखना पड़ेगा। कोई भी एक चीज अगर आप गलत करोगे तो यहाँ पे आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो फटाफट लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और कमेंट तो मुझे ढेर सारे चाहिए, because अगर आप कमेंट नहीं करेंगे यानी कि अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे तो जवाब कैसे मिलेगा। जी हाँ, तो इसीलिए कमेंट कीजिएगा और कोई भी मन में सवाल है वो जरूर कमेंट सेक्शन में लिख के भेजिएगा। और दूसरी बात, अगर आप Scalping करना जानते हैं तो आपको लगता है कि कुछ और यहाँ पे ऐड कर सकता हूं मैं, तो वो भी कौन से टॉपिक नेक्स्ट वीडियो चाहिए आपको वो भी आप जरूर लिखिएगा। तो Scalping के चार इंपॉर्टेंट जो पिलर्स है उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहला नंबर वन पे आता है कि, कि मोमेंटम। मार्केट में अगर मोमेंटम नहीं है, राइट, अगर मार्केट में मोमेंटम नहीं है और market you know range bound पे ट्रेड कर रहा है, let's take an example कि बाजार रेंज बाउंड पे ट्रेड कर रहा है, तो यहां पे आप Scalping बिल्कुल नहीं कर पाओगे because वहां पे आपका रेंज बाउंड हो जाएगा। हालांकि इन टाइप्स ऑफ Scalping जब मैं वेबिनार पे अगर बात करता हूं तो वहां पे तीन चार टाइप के Scalping होते हैं। तो रेंज बाउंड Scalping भी होता है, बट वहां पे भी थोड़ा सा आपको कॉशन लेना पड़ेगा। उसका डिटेल क्या है वो मैं अलग किसी और वीडियो में बता दूंगा। और अगर मोमेंटम का बात करूं तो सबसे इजी और सबसे बेस्ट वे ऑफ Scalping है मोमेंटम Scalping. अगर आप एक बिगिनर हो और आप कोई एल्गो सिस्टम या फिर हाई स्पीड फ्रीक्वेंसी Trading नहीं कर रहे हैं तो मोमेंटम Scalping आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा। ना प्रॉब्लम यह है कि मोमेंटम Scalping या फिर मोमेंटम क्या है ये जानना जरूरी है। मान के चलो कि बाजार कुछ इस प्रकार से चल रहा है। Let's take example के मार्केट एकदम साइडवेज, राइट, साइडवेज पे चल रहा है, गैप अप गैप डाउन के बाद ऐसा नहीं कि मार्केट खुल गया ऊपर वन परसेंट या फिर मार्केट डाउन खुल गया और उसके बाद मोमेंटम मिला तो अलग बात है, बट अगर market gap up gap down बाद जो मोमेंटम होता है, जो मार्केट का जो स्विंग होता है, ऐसा स्विंग होता है, ये अगर साइडवेज पे है तो Scalping मत कीजिएगा, do not do scalping, because वहां पे आपका प्रीमियम डिके हो जाएगा और मार्केट डायरेक्शन आपको ठीक से समझ में नहीं आएगा। तुक्के से अगर लग गया आपके फेवर में तो maybe you can make profit, but अगर साइडवेज है तो try to avoid the trade, ठीक है। मोमेंटम अगर अच्छा है, लेट्स से कि अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हो, अगर आप एक बैंक निफ्टी इंडेक्स पे ट्रेड कर रहे हो जहां पे मोमेंटम काफी अच्छा है, तो वहां पे अगर आप ट्रेड करो और आपको बैंक निफ्टी स्विंग कर रहा है एटलीस्ट 100 टू 200 पॉइंट्स के बीच में अगर मार्केट स्विंग कर रहा है, ऊपर नीचे कर रहा है बाजार, अच्छा खासा मोमेंटम वोलेटिलिटी अच्छा है, then go for the momentum scalping. या फिर बाजार ऐसा कुछ मोमेंटम बना रहा है where it is trying to give a downfall, up and down, up and down, up and down ऐसा चल रहा है, तो यहाँ पे Scalping अच्छा बनेगा। तो सबसे पहले क्लियर क्या होना चाहिए, मोमेंटम होना चाहिए Scalping करने के लिए। दूसरी बात, एज बिकॉज यहाँ पे मैंने पहले ही कहा कि आप स्मॉलर पॉइंट्स को चेस करते हैं, बड़े लंबे पॉइंट्स के लिए आप होल्ड नहीं करते ट्रेड को, फॉर स्मॉलर पॉइंट्स, तो यहाँ पे आपका हो जाता है quick in right and out, यानी कि एंट्री एग्जिट आपका जल्दी होता है, right, to a certain point of time. अब यहाँ पे एंट्री कैसे करना है, एग्जिट करना कैसे है, वो डिटेल में अगर आप चाहते हैं वीडियो बनाना बनाओ मैं तो डेफिनेटली बना दूंगा, और अगर आप डिटेल में जानना भी चाहते हैं तो एक कमिंग वेबिनार है हमारा, उस पर भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे डिटेल में इसके ऊपर चर्चा करेंगे हम लोग, ठीक है। तो क्विक इन क्विक आउट का कंसेप्ट ये है कि आपको राइट टाइम पे एंट्री और राइट टाइम पे एग्जिट जरूरी है। अगर आप इन दोनों में से कोई भी मिस्टेक करते हैं तो फिर आप ट्रैप में या फिर आपको नेक्स्ट साइकिल का वेट करना पड़ेगा, या फिर कभी कभार लॉस पे भी जाना पड़ेगा। तो ये सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये इंपॉर्टेंट इसलिए है बिकॉज अगर आप मोमेंटम Scalping, देखो यहाँ पे अगर आप मोमेंटम Scalping भी कर रहे हो और आपने यहाँ पे एंट्री लिया, ठीक है, कॉल ऑप्शन का, तो आपको एक स्विंग में पैसा बनेगा। बट अगर आपने यहाँ पे एंट्री लिया कॉल ऑप्शन का और मार्केट फिर नीचे आ गया, तो आप बोलोगे सर मेरा तो स्टॉप लॉस आ गया, तो बेसिकली यहाँ पे आप लॉस पे बैठोगे, ऐसे लग जाएगा आपका, तो यहाँ पे रॉन्ग एंट्री हो गया। तो आपको देखना है कि बाजार का ट्रेंड कैसा है, मोमेंटम ऑफ द मार्केट कैसा है, उसके बाद आप सेकेंड एंट्री या फिर फर्स्ट एंट्री, जो भी आपको एंट्री करना, क्विक इन क्विक आउट पे आपको Scalping देना पड़ेगा। नाउ तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे क्या है, अगर बात करें तो क्विक इन क्विक आउट हो गया, मोमेंटम हो गया, बट देखो यहाँ पे मान के चलो कि मुझे माउंटेन पे जाना है और अपना कार लेके जाना चाहता हूं, और मेरे पास जो कार है वो चलो लैम्बोर्गिनी है, तो आपको लगता है कि मैं लैम्बोर्गिनी लेके माउंटेन पे चढ़ाई कर पाऊंगा जहां पे रोड थोड़े टूटे फूटे हैं, पत्थर वगैरह है, कर सकता हूं क्या? तो बिल्कुल नहीं। भले ही वो लैम्बोर्गिनी थार अगर मेरे पास थार है, उससे कितना भी कॉस्टली क्यों ना हो, फिर भी मैं उसे माउंटेन पे लेके नहीं जा सकता, राइड्स कंफर्टेबल नहीं होगा और कार डैमेज हो जाएगा, राइट। बट उसी जगह पे अगर मैं थार, जो कार है महिंद्रा थार, उसको अगर मैं लेके जाता हूं तो डेफिनेटली वहां पे मैं उसको आराम से ड्राइव कर पाऊंगा। बट जहां पे जो जगह पे जो कार सूट करता है, अगर आप ऐसा व्हीकल ले जाओगे तभी अच्छा रहेगा। तो सेम वे अगर आप स्ट्राइक प्राइस सिलेक्शन गलत करोगे, गलत जगह गलत स्ट्राइक प्राइस, तो फिर रिजल्ट नहीं मिलने वाला। तो selection of strike price, this is very very important, right. अगर आप स्ट्राइक प्राइस को गलत सिलेक्ट करोगे तो फिर काम नहीं आएगा, because right selection of strike price ही आपको रिजल्ट अच्छा देगा। Because points कम है तो इंडेक्स में अगर आप कम पॉइंट चेस करो तो आपको momentum in the strike price ही मिलना चाहिए। तो इसके ऊपर मैं डेडिकेटेडली हमेशा फोकस करता हूं और प्रेशर भी डालता हूं कि इसके ऊपर फोकस जरूर कीजिएगा। राइट व्हीकल सिलेक्ट करना जरूरी है for right set of market. अगर मार्केट में आपको लंबा अवधि खेलना है, लगता है कि मार्केट में बड़ा मूव मिलने वाला है, तो आप ओटीएम डीप ओटीएम में एक ट्रेड लेके हेज बना के कर सकते हो, स्ट्रेटजी वाइज ट्रेड कर सकते हो। बट अगर आपको Scalping करना है तो यहाँ पे कौन सा स्ट्राइक पर सिलेक्ट करना है ये डेफिनेटली काफी क्रूशियल है। थोड़ा रिसर्च कीजिए, नहीं तो फिर अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट पे जरूर लिखिएगा कि सर प्लीज बता दो कौन सा स्ट्राइक प्राइस कब कैसा सिलेक्ट करना चाहिए, वो भी कमेंट पे आप लिखिएगा तभी जवाब मिलेगा। तो ये हो गया तीसरा नंबर पॉइंट। तो तीन पिलर बात के लिए। चौथा पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है रिस्क मैनेजमेंट, राइट। रिस्क के बिना तो इश्क नहीं पॉसिबल है और इश्क के बिना तो रिस्क भी पॉसिबल नहीं है। तो risk management is very important because जैसे मैंने कहा कि आप अगर यहाँ पे ट्रेड ले रहे हो तो ठीक है, बट अगर आप यहाँ पे कॉल ऑप्शन ले रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस लग गया। बट अगर आपने यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं लगाया है, गलत जगह पे एंटर किया और स्टॉप लॉस लग गया, आपने एग्जिट नहीं किया, तो अच्छी बात है, चलो यहाँ पे मार्केट बाउंस बैक करेगा तो maybe you can get a profit here, आपको यहाँ पे प्रॉफिट शायद आ गया होगा। बट क्या है, अगर बाजार यहाँ से नीचे और ड्रॉप हो जाता है, ब्रेक डाउन कर जाता है, तब क्या होगा, तब और लॉस एक्सटेंड होगा। तो Scalping पे सबसे पहले ये आप याद रखिएगा कि उम्मीद पे तो दुनिया कायम है, बट उम्मीद पे मार्केट नहीं चलता है। अगर आप फैक्चुअली काम करते हैं और डेटा ड्रिवन काम करते हैं, स्टॉप लॉस लगाना इंपॉर्टेंट है। तो रिस्क मैनेजमेंट जरूर कीजिएगा ना। Scalping पे अगर आप एक तरफ का ट्रेड करते हैं, एग्जांपल से यहाँ पे से मैंने कॉल ऑप्शन का दिया, बट जब हम लोग Scalping करते हैं और यहाँ पे कुछ मार्केट रेंज बाउंड है और या फिर कहूँ कि साइडवेज चल रहा है बाजार, वहां पे Scalping करना है, फिर मोमेंटम में भी करना है, तो मुझे यहाँ पर रिस्क मैनेज करना है, तो मैं कैसे रिस्क मैनेज करूंगा, तो कॉल के साथ पुट का एक कॉम्बिनेशन ट्रेड बनेगा, जिसको कैसे रेशियो पे करना है, कौन से एग्जिट करना है, कितने परसेंट पे आपको एंट्री करना है, कितने परसेंट पे री एंट्री करना है। Because अगर आप एक एंट्री करके छोड़ दे रहे हो तो नहीं बनेगा। Scalping पे मैंने जनरली अगर मोमेंटम अच्छा है तो दिन का एटलीस्ट चार पांच ट्रेड आप आराम से ले सकते हो, राइट। तो हर एक एंट्री में कितना क्वांटिटी और ऐड करना है, कितना निकालना है, वो सारा का सारा जो कंसेप्ट है ना, वो आपके रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर डिपेंड कर जाता है। तो ये काफी क्रूशियल है, थोड़ा सा रिसर्च कीजिए, सोचिए कैसे करना चाहिए, और अगर नहीं पता तो कमेंट जरूर कीजिए। और नंबर पांच, last but not the least, right, scalping के देखो चार स्तंभ बता दिए, पांच वाला है वो आपका वॉलेटिलिटी।
Volatility, this is very important. अगर बाजार में ज्यादा वोलेटिलिटी है, राइट, मान के चलो कि बाजार में ज्यादा वोलेटिलिटी, कोई न्यूज है, जैसे कि बजट वाला न्यूज हो गया या फिर आरबीआई का एमपीसी वाला अपडेट आने वाला है और यू नो मार्केट में जबरदस्त मोमेंटम उछाल कूद हो रहा है, तो ट्रैप सेटअप बन रहा है, तो उस जगह पे Scalping ना करे तो बेहतर है। अगर तुक्के से लग गया, प्रॉफिट आ गया तो ठीक है, बट अगर तुक्का खराब हो गया और अच्छे से लगा नहीं तो फिर वो जुआ तो गारंटी है और नीचे की तरफ गया तो लॉस गारंटी हो जाएगा। इसलिए वोलेटिलिटी को नजर रखिएगा। अगर वोलेटिलिटी स्टेबिलिटी पे है, यहाँ पे भी अगर वोलेटिलिटी अच्छा है, चलो यहाँ पे अगर वोलेटिलिटी ऐसा है और मुझे पता है कि मैं वोलेटिलिटी में, ये वोलेटिलिटी में रेंज बाउंड पे ओवरऑल ट्रेंड आपका अप ट्रेंडिंग है, तो we can go for it. But अगर ट्रेंड क्लैरिफिकेशन आपको नहीं मिल रहा है, कंफर्मेशन ऑफ द मार्केट आपको नहीं मिल रहा है, डायरेक्शन कहां जाने वाला है, तो फिर यहां पे आप वोलेटिलिटी को अवॉइड कीजिए। बिकॉज वोलेटिलिटी में मेजोरिटी एस बिकॉज यहाँ पे सिंपल चीज देखिए, रिस्क मैनेजमेंट का मैंने बात किया और यहाँ पे मैंने क्विक इन क्विक आउट का बात किया, राइट, मोमेंटम का बात किया, और सबसे पहले डेफिनेशन ऑफ Scalping क्या कहा कि बड़े क्वांटिटी और स्मॉलर पॉइंट्स, राइट। अभी जरूरत नहीं है कि आप बड़े क्वांटिटी में ट्रेड करो, आप स्मॉलर क्वांटिटी में ट्रेड करो पहले, राइट, और धीरे धीरे करके आगे बढ़ो और उसके बाद आप बड़े क्वांटिटी में जाओगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है रिस्क मैनेज करने के बाद। बट जहां पे मैंने बात किया स्मॉलर पॉइंट्स, तो अगर मान के चलो मैं बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहा हूं और मैं सिर्फ 20 से 30 पॉइंट हर एक ट्रेड में लेने का कोशिश करता हूं, तो मैं ये पॉइंट्स कैसे कमाऊंगा, पहले ये सोचना पड़ेगा। और अगर मैं 20-30 पॉइंट कमा रहा हूं तो मैं मैक्स टू मैक्स लॉस भी 20-30 पॉइंट का ही लूंगा, क्योंकि यहाँ पे मेरा रेशियो कर दे रहा हूं one is to one. Generally ये रिस्क टू रेशियो उतना ज्यादा फेवरेबल तो नहीं है, बट फिर भी एटलीस्ट बेटर देन माइनस वाला, यानी कि आप 20 पॉइंट कमा रहे हो और 50 पॉइंट लॉस कर रहे हो तो मतलब नहीं बनेगा, राइट। अब इसको अगर आप बोलोगे नहीं मुझे 20 पॉइंट चाहिए, सिर्फ मैं 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाऊंगा, तो देखो वोलेटिलिटी ज्यादा होगा बैंक निफ्टी में, 10 पॉइंट स्टॉप लॉस चुटकी में लग जाएगा। डिपेंड करता है स्ट्राइक प्राइस कौन सा। अगर आप नीचे एकदम डीप ओटीएम पे जिसका प्रीमियम वैल्यू ही आपका 10-15 है, उस पर अगर आप ट्रेड करो तो फिर ठीक है, बट जनरली वहां पे उतना डीप ओटीएम पे ट्रेड करना Scalping के लिए अवॉइडेबल सिचुएशन है, वहां पे ट्रेड नहीं करना चाहिए। इसलिए कहा selection of right strike price is very important, ठीक है। तो वोलेटिलिटी, रिस्क मैनेजमेंट, ये पांच चीजों के ऊपर फोकस जरूर कीजिएगा। Scalping देखने में सुनने में जितना आसान है, करने में उतना आसान नहीं है। अगर आपने गलत जगह गलत टाइम पे एंट्री किया, right selection of strike price नहीं किया, तो फिर प्रॉब्लम बनेगा। तो पहले मैं आपको डिस्क्लेमर दे दे रहा हूं, it is not an easy game जहां पे आपने ट्रेड ले लिया और आराम से बैठे चाय पी रहे कि मार्केट जाएगा आएगा, ऐसा नहीं होने वाला। यहाँ पे आपका हार्ट बीट थोड़ा सा फास्ट होना पड़ेगा, तभी Scalping करने में मजा आएगा, अदरवाइज Scalping अवॉइड कीजिए। अगर आप इतना हाई स्पीड Trading नहीं कर सकते तो बेटर अवॉइड Scalping, ठीक है। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कैसा लगा वीडियो, और कोई सवाल इस टॉपिक के बारे में आपका कुछ इनपुट्स है तो वो भी जरूर नीचे पोस्ट कीजिएगा। अगर आप हमारे अपकमिंग वेबिनार्स या वर्कशॉप ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much and wish you guys all the best for.